हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो पहले, इससे पहले फर्स्ट वीडियो में हम बात कर चुके हैं प्राचीन इतिहास की जो हमें जानकारी मिलती है किसकी सोर्स से मिलती है। तो हमने उसमें पढ़ा धर्म ग्रंथ और ऐतिहासिक ग्रंथ, जिनसे हमें क्या मिलती है, प्राचीन इतिहास की जानकारी मिलती है। आज हम पढ़ेंगे विदेशियों का विवरण एवं दूसरा है पुरातात्विक संबंधी साक्ष्य। तो विदेशियों का विवरण, तो जितने भी विदेशी समय समय पे राजपूत जब राजा यहाँ हुआ करते थे उस समय पे विदेशी जो राइटर होते थे वो हमारे देश में आते रहते थे और यहाँ पर यहाँ के जनजीवन, सभ्यता, संस्कृति और यहाँ की राजनीतिक जितनी भी राजनीतिक जो भी राजनीति से संबंधित जो भी जानकारियाँ थी उन्हें अपनी बुक्स में क्या करते थे, कलेक्ट कर कर उसे कलेक्ट करते थे। ठीक है, तो इसी में यूनानी लेखक अगर हम बात करते हैं तो टेसियस, टेसियस क्या था, यह एक ईरान का राजवैद्य था। भारत के संबंध में इसका विवरण आश्चर्यजनक कहानियों से परिपूर्ण होने के कारण अविश्वसनीय है। दूसरा आता है हेरोडोट्स। हेरोडोट्स जो है ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसे क्या कहा जाता है, इतिहास का पिता कहा जाता है। तो अगर पूछा जाए कि इतिहास का पिता किसे कहा जाता है तो इतिहास का पिता हेरोडोट्स को कहा जाता है। और इनकी पुस्तक थी हिस्टोरिका। क्या पुस्तक थी? हिस्टोरिका। हिस्टोरिका पुस्तक किसकी है? हेरोडोट्स की। और इन्हें क्या कहा जाता है? इतिहास का पिता कहा जाता है। ठीक है, तो भारत और फारस के बीच जो उस समय के संबंध हुआ करते थे इन्होंने क्या किया, उसका वर्णन किया है। अगला है सिकंदर के साथ आने वाले लेखकों में निरियाकस, आने आनेसिक्रटस तथा ऑसिटोबुलस के विवरण अधिक प्रमाणिक एवं विश्वसनीय हैं। अगला है मेगास्थ-, मेगास्थनीज। मेगास्थनीज जो था यह एक क्या था, सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। ये भी हमारे एग्जाम पॉइंट व्यू से क्या है, इंपॉर्टेंट है कि मेगास्थनीज जो था वो किसका राजदूत था, तो वो सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था जो चंद्रगुप्त मौर्य के राज दरबार में आया था। किसके दरबार में आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। अब वो मौर्य के दरबार में आया तो उसने क्या किया होगा, जो मौर्य साम्राज्य था, मौर्य युगीन समाज था, उसकी जो संस्कृति थी उसके बारे में इसने लिखा है। किसने? मेगास्थनीज ने। अगला आता है डायमिकस। डायमिकस भी इंपॉर्टेंट है। ये कब आया था? बिंदुसार के दरबार में आया था। और यह किसका राजदूत था? आंतियोकस का राजदूत था। तो डायमिकस किसका राजदूत था? आंतियोकस का। और ये बिंदुसार के राजदरबार में आया। इसने भी मौर्य काल से संबंधित जो भी जानकारियां थी वो दी हैं। अगला है डायोनिसियस। डाय, डायोनिसियस डायोनियस डायोनिसियस जो था ये टॉलमी फिला फिलेडेल्फस का राजदूत था। किसका राजदूत था? टॉलमी फिलेडेल्फस का, जो अशोक के राजदरबार में भारत आया था। किसके राजदरबार में आया था ये? अशोक के। कौन? डायनो डायोनिसियस। डायोनिसियस किसके दरबार में आया था? अशोक के दरबार में आया था। अगला है टॉलमी।
इसने दूसरी शताब्दी में भारत के भूगोल नामक पुस्तक लिखी है। तो ये भी हमारे लिए इम्पोर्टेंट है कि भारत का भूगोल नामक पुस्तक किसने लिखी थी, तो वो लिखी है टॉलमी ने। ठीक है, फिर आता है प्लिनी। प्लिनी इसने प्रथम शताब्दी में नेचुरल हिस्ट्री नामक पुस्तक लिखी है। तो नेचुरल हिस्ट्री किसकी है? प्लिनी की, ये भी इंपॉर्टेंट है। और इसने इसमें क्या दिया है? भारतीय पशुओं, पेड़ पौधों, खनिज पदार्थों आदि के बारे में विवरण दिया है। तो नेचुरल हिस्ट्री किसकी पुस्तक है? प्लिनी की। अगला है Periplus of the Erythraean Sea. तो ये इस पुस्तक का जो राइटर है इसकी कोई जानकारी हमें मिलती नहीं है। यह मिलता है कि 80 ईस्वी में ही क्या किया होगा, हिंद महासागर की यात्रा में आया था। उसने उसका समय में भारत के बंदरगाहों तथा व्यापारिक वस्तुओं के बारे में जानकारी दी है। अगला है चीनी लेखक। अब चीनी लेखक कौन कौन आए? फाहियान। यह चीनी यात्री गुप्त नरेश चंद्रगुप्त द्वितीय के राजदरबार में आया था। कौन? फाहियान। ये तो सबको पता होगा कि फाहियान किसके राजदरबार में आया था, चंद्रगुप्त द्वितीय के राजदरबार में आया था। इसने अपने विवरण में जो मध्य प्रदेश की के समाज और संस्कृति के बारे में व्याख्या की है। किसके बारे में? मध्य प्रदेश की समाज और संस्कृति के बारे में। अगला आता है हमारा संयुग्न। संयुग्न जो था, संयुग्न जो था ये तीन वर्षों की यात्रा में मतलब भारत आया और अपने तीन वर्षों की यात्रा में इसने बौद्ध धर्म की प्राप्तियां एकत्र की थी। अगला हमारा आता है हेनशांग। ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। हेनशांग जो था वो हर्षवर्धन के काल में भारत आया। छह सौ उनतीस ईस्वी में वो भारतवर्ष में आया था। कब आया था? छह सौ उनतीस में। ये इंपॉर्टेंट है कि भारत कब आया था, हेनशांग भारत कब आया? छह सौ उनतीस में। और छह सौ पैंतालीस में वो भारत से चीन लौट गया था। ये हमारे लिए दोनों ही इंपॉर्टेंट है कि हेनशांग भारत कब आया छह सौ उनतीस में, और जहाँ यहाँ से भारत से वापस कब गया चाइन चाइना, तो ये गया छह सौ पैंतालीस ईस्वी में। ठीक है, और बाकी इसकी जो भ्रमण वृत्तांत है वो सी यू की नामक एक पुस्तक है, बस उसके नाम से मतलब ये प्रसिद्ध है, सी यू की इसकी यात्रा वृत्तांत है, भ्रमण वृत्तांत है किसका? हेनशांग का। अगला हेनशांग जो आया था, जब भारत आया तो हेनशांग ने क्या किया था? नालंदा विश्वविद्यालय की क्या करने आया था ये? नालंदा विश्वविद्यालय का अध्ययन करने आया था। कौन? हेनशांग। हेनशांग भारत क्यों आया था? जो बिहार में स्थित नालंदा विश्वविद्यालय है उसकी क्या करने आया था ये? उसका अध्ययन करने तथा भारत से बौद्ध ग्रंथों को एकत्र कर ले जाने के लिए यह भारत आया था। और हेनशांग के समय में ये भी पूछा जाता है कि हेनशांग के समय में नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति कौन थे? तो ये थे आचार्य शीलभद्र। ठीक है, तो कौन थे? आचार्य शीलभद्र उस समय नालंदा विश्वविद्यालय के क्या थे? कुलपति थे। अगला आता है इत्सिंग। इत्सिंग जो था वह सातवीं शताब्दी के अंत में भारत आया। इसने अपने विवरण में क्या दिया है? जैसे हेनसांग ने नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में बताया, इसने नालंदा विश्वविद्यालय और विक्रमशिला विश्वविद्यालय दोनों के बारे में भारत में जो थे इनका वर्णन किया है। इसका नालंदा विश्वविद्यालय का भी वर्णन किया है और विक्रमशिला विश्वविद्यालय का भी वर्णन अपने उसमें किया हुआ है। ठीक है, अगला है, अब पढ़ते हैं अरबी लेखक।
अरबी लेखकों की अगर हम बात करें तो यह पहला है अलबरूनी। ठीक है, अलबरूनी जो किसके समय में भारत आया था? ये आया था महमूद गजनबी के साथ भारत आया था। किसके साथ? महमूद गजनबी। अभी हम आगे मध्यकालीन हिस्ट्री में पढ़ेंगे किसके बारे में, महमूद गजनबी के बारे में। तो उसी के साथ आया था अलबरूनी भारत। और इसकी कृति है किताबुल हिंद और तहकीक हिंद। ये पूछा जाता है कि किताबुल हिंद किसकी पुस्तक है और तहकीक या तहकीक हिंद, ये दोनों एक ही हैं। किताबुल हिंद या तहकीक ए हिंद दोनों ही अलबरूनी की लिखी गई कृति है। ठीक है, और अगला आता है हमारा इबन बत्तूता। इबन बत्तूता जो था वो इबन बत्तूता जो था उसका जो यात्रा वृत्तांत है वो रेहला के नाम से प्रसिद्ध है। ठीक है, इसका यात्रा वृत्तांत किस क्या है? रेहला कहते हैं इसको, यात्रा वृत्तांत को। और ये जो था दिल्ली के जब उस समय पर तुगलक वंश का राज चल रहा था और उस समय राजा कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। तो यह मोहम्मद बिन तुगलक के समय में दिल्ली में आया था और इसे क्या किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली का काजी या न्यायाधीश नियुक्त किया था। किसे? इबन बत्तूता को। ठीक हो गया, अब आगे बढ़ते हैं। अन्य लेखक तारानाथ, ये तिब्बती लेखक था। इसने क्या किया था? कंगयूर तथा तंगयूर नामक ग्रंथ की रचना की थी। किसने? तारानाथ ने कंगयूर या तंगयूर नामक ग्रंथ की रचना की। ठीक, और है मार्को पोलो, तेरहवीं शताब्दी के अंदर में ये पांड्य देश की यात्रा पर आया, तो इसने क्या किया होगा? पांड्य इतिहास के अध्ययन के लिए उपयोगी है, मतलब पांड्य इतिहास को ही इसने क्या किया, अपने उसमें लिखा है। उसके बाद आते हैं पुरातत्व। ये तो हो गए हमारे क्या विदेशी जो यात्रियों से हमें मिलती है जानकारी उसके बारे में। अब हम पढ़ेंगे पुरातात्विक संबंधी, पुरातत्व संबंधी साक्ष्य। तो पुरातत्व संबंधी साक्ष्य में देखें तो चौदह सौ ईसा पूर्व जो अभिलेख मिलता है, किसका? बोगास कोई अभिलेख। ठीक है, कौन सा अभिलेख मिलता है? बोगाज कोई अभिलेख, जिसमें देवता जो वैदिक देवता थे मित्र, वरुण, इंद्र और नासत्य नाम मिलते हैं। किस किस के मिलते हैं? मित्र, वरुण, इंद्र और नासत्य के नाम मिलते हैं। अगला है मध्य भारत में भागवत धर्म विकसित होने का प्रमाण जो मिलता है कि यहाँ भागवत धर्म विकसित हुआ था भारत में, वो मिल-, का, उसका प्रमाण मिलता है यवन राजदूत होलियोडोरस के वेसनगर गरुड़ स्तंभ के लेख से। किसके? यवन राजदूत होलियोडोरस के वेसनगर, विदिशा में पड़ता है ये, गरुड़ स्तंभ लेख से प्राप्त है। ठीक है, वेसनगर विदिशा का शायद पुराना नाम है। ठीक है, तो वेसनगर कहाँ से? गरुड़ स्तंभ लेख से प्राप्त होता है। इसके बाद आता है सर्वप्रथम हमारे जो सबसे इम्पोर्टेंट है इसमें वो है कि सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र हमें कहाँ पर मिलता है? तो सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र हमें हाथी गुफा अभिलेख से मिलता है। सर्वप्रथम दुर्भिक्ष की जानकारी देने वाला अभिलेख कौन सा है? सोहगौरा अभिलेख। सोहगौरा अभिलेख जो है वो क्या देता है? दुर्भिक्ष की जानकारी देता है। सर्वप्रथम भारत में होने वाले हूण आक्रमण की जानकारी भीतरी स्तंभ लेख से प्राप्त होती है। तो हूण आक्रमण की जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? भीतरी स्तंभ लेख से प्राप्त होती है। अभी हम इसके आगे जब पढ़ेंगे तो हम इसके बारे में फिर और अच्छे से डिटेल से पढ़ लेंगे, ठीक है। तो सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य एरन अभिलेख, भानुगुप्त का जो एरन अभिलेख है उससे हमें सती प्रथा का लिखित साक्ष्य यहाँ पर मिलता है। सबसे पहला लिखित साक्ष्य जो है सती प्रथा का यही है, कौन सा? एरन अभिलेख, ठीक है। और किसके समय में? भानुगुप्त, शासक भानुगुप्त के समय का एरन अभिलेख जो है वो सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य है, ये भी इम्पोर्टेंट है। अगला, रेशम बुनकर की श्रेणियों की जानकारी मंदसौर अभिलेख से प्राप्त होती है। कश्मीरी नवपाषाणिक पुरास्थल, अब हम बात करें तो ये फिर ये पूरा नवपाषाणिक काल, पुरापाषाणिक काल की बात आ गई है। तो जो उस तो अब हम इसको अभी डिटेल से और अच्छे से पढ़ेंगे नीचे। तो अभी ये प्राचीनतम सिक्कों को क्या कहा जाता था? पहले के सिक्कों को आहत सिक्के कहा जाता था और इसी को क्या कहते थे? साहित्य, इसी को साहित्य में कांसापरण कहा जाता था। किसको? जो आहत सिक्के थे, प्राचीनतम सिक्कों को आहत सिक्के कहा जाता था और इसी को साहित्य में क्या कहा जाता था? कांसापरण कहा जाता है, कहा गया है, ठीक है। सर्वप्रथम सिक्कों का लेख लिखने का कार्य किसने किया है? यवन शासकों ने किया था। सिक्कों पर लेख लिखना, छापना, सिक्कों पे कुछ भी चीजें, तो लेख लिखने का कार्य किसने किया सबसे पहले? उसमें लिखने का कार्य यवन शासकों ने किया था, ठीक हो गया। तो अगर नीचे अगर हम पढ़ें तो ये महत्वपूर्ण अभिलेख हैं। इसमें से आपने जो पहला है हाथी गुफा अभिलेख, तो हाथी गुफा अभिलेख, हाथी गुफा अभिलेख जो है, I am sorry, हाथी गुफा अभिलेख, हाथी गुफा अभिलेख जो है वो किसका है? कलिंग राजा खारवेल का है। जूनागढ़ अभिलेख किसका है? रुद्रदामन का है। और ना, नासिक अभिलेख किसका है? और यह है गौतम बलश्री का। और प्रयाग प्रशस्त, प्रयाग स्तंभ लेख है समुद्रगुप्त का। ऐहोल अभिलेख है पुलकेशिन द्वितीय का। मंदसौर अभिलेख है मालवा नरेश यशोवर्मन का। ग्वालियर अभिलेख है प्रतिहार नरेश भोज का। भीतरी एवं जूनागढ़ अभिलेख है स्कंदगुप्त का। और देवपाड़ा अभिलेख है बंगाल शासक विजयसेन का। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट है एक है हाथी गुफा अभिलेख, जूनागढ़ कलिंग राजा खारवेल का है जो हाथी गुफा अभिलेख, जूनागढ़ अभिलेख रुद्रदामन का, नासिक अभिलेख और प्रयाग सॉरी प्रयाग स्तंभ लेख समुद्रगुप्त का, और ऐहोल अभिलेख पुलकेशिन द्वितीय का, और भीतरी एवं जूनागढ़ अभिलेख स्कंदगुप्ता का। ये सब ये इनको मतलब कि सभी देख लीजिएगा एक, आप एक बार, ठीक हो गया। फिर है अभिलेखों के अध्ययन को क्या कहते हैं? इपिग्राफी कहते हैं। क्या कहा जाता है? इपिग्राफी कहा जाता है। तो अब हम बात करते हैं उस समय पे जो इतिहास, प्राचीन इतिहास का स्वरूप क्या है और उसे क्या, उसके स्वरूप को जानने के लिए क्या किया गया, उसको तीन कालखंडों में बांटा गया है, ठीक है। कितने कालखंडों में बांटा गया है उसे? तीन कालखंडों में बांटा गया है। तो पहला जो है वो क्या आता है? प्राग, प्राक, प्राक या प्रा, प्राक ऐतिहासिक काल, या इसे ही हम कहते हैं प्राग ऐतिहासिक काल जिसे हम कहते हैं प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल दोनों एक ही हैं, प्राग ऐतिहासिक काल या प्रागैतिहासिक काल। दूसरा आता है, दूसरा है आद्य इतिहास, क्या? आद्य ऐतिहासिक काल, ठीक है। और चौथा, तीसरा, सॉरी तीसरा आता है ऐतिहासिक काल, क्या? ऐतिहासिक काल। तो पहला, तो पहला क्या है? पूरा प्रागैतिहासिक काल, दूसरा है आद्य ऐतिहासिक काल और तीसरा है ऐतिहासिक काल। तो जो प्रागैतिहासिक काल है, तो सबसे पहले आज हम बात करेंगे प्रागैतिहासिक काल की। तो प्रागैतिहासिक काल पहला क्या है? प्राग, प्रागैतिहासिक काल। तो प्राग ऐतिहासिक काल की अगर हम बात करें तो इसमें क्या है, इसके लिखित साक्ष्य नहीं मिले हैं, सॉरी लिखित साक्ष्य, हाँ सही है, लिखित साक्ष्य नहीं मिले हैं और क्या है, पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं, पुरातात्विक साक्ष्य, ठीक है, किसके? प्रागैतिहासिक काल के, ठीक है। प्रागैतिहासिक काल के क्या हो, क्या मिले हैं? लिखित साक्ष्य नहीं मिले हुए हैं, पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं। अब प्रागैतिहासिक काल बहुत ही पुराना है, ठीक है। अगर हम प्रागैतिहासिक काल को देखें तो मतलब कि उस समय का जब मतलब मनुष्य को कपड़े पहनने का भी ज्ञान नहीं था, उस समय का है, जब मनुष्य ऐसे क्या कहते हैं झुक के चलता था, मतलब कि बहुत ही पुराना समय जब मनुष्य को किसी चीज़ का ज्ञान नहीं था, वो है प्रागैतिहासिक काल। तो इसमें लिखित साक्ष्य होंगे ही नहीं, क्योंकि जो उन्हें किसी चीज़ का ज्ञान ही नहीं है तो वो लिखेंगे कहाँ से, ठीक है। तो प्रागैतिहासिक काल वह काल है जिसमें क्या है, लिखित साक्ष्य नहीं है, लेकिन पुरातात्विक साक्ष्य अब मिल गए हैं, जैसे औजार मिले हुए हैं कहीं पर, ठीक है, बस्तियां मिली हुई हैं और हड्डियों के प्रमाण और हड्डियों के प्रमाण मिले हुए हैं। तो ये सब क्या, इसके हम ये क्या है, प्रागैतिहासिक काल है। तो प्रागैतिहासिक काल की अगर हम बात करें तो सर्वप्रथम जो प्रागैतिहासिक काल था उसे रॉबर्ट क्या किया था, रॉबर्ट ब्रूट, रॉब, रॉबर्ट ब्रूस फुट, ठीक है, रॉबर्ट ब्रूस फुट, ये क्या थे, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के सदस्य थे। तो जो रॉबर्ट ब्रूस फुट थे उन्होंने सबसे पहले प्रागैतिहासिक काल के औजारों की खोज की, ठीक है। किसकी खोज की? प्रागैतिहासिक काल के औजारों की खोज की। कहाँ से? पल्लवरम, पल्लवरम तमिलनाडु से, तमिलनाडु को में जगह है पल्लवरम, पल्लवरम तमिलनाडु से उन्होंने क्या किया, सबसे पहले औजारों की खोज की। अठारह सौ तिरसठ में, ठीक है। तो जो Robert Bruce Foote, Foote sorry Robert Bruce Foote जो थे उन्होंने पल्लवरम तमिलनाडु से अठारह में प्रागैतिहासिक काल की क्या की औजारों की खोज की थी, इसलिए इन्हें क्या कहा जाता है? प्रागैतिहासिक खोजों का जनक। किन्हें? रॉबर्ट ब्रूस फुट को क्या कहा जाता है? प्रागैतिहासिक, प्रागैतिहासिक काल का, प्रागैतिहासिक खोजों का जनक। क्या? प्रागैतिहासिक खोजों का जनक, ठीक है। क्यों? क्योंकि उन्होंने क्या किया, सबसे पहले क्या अठारह सौ तिरसठ में पल्लवरम तमिलनाडु से सर्वप्रथम प्रागैतिहासिक काल के औजारों की खोज की थी। अगर इसी में आगे बढ़ते हैं, पुरातत्व, भारतीय पुरातत्व विभाग का जनक किसे कहा जाता है? तो भारतीय पुरातत्व विभाग, पुरातत्व विभाग, ठीक है। तो सबसे पहले तो पुरातत्व विभाग जो था, भारतीय पुरातत्व विभाग जो है, इसकी स्थापना कब की गई? तो इसकी स्थापना की गई थी अठारह सौ इकसठ में, ठीक है। तो भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना कब की गई? अठारह सौ इकसठ में। और इसकी स्थापना किसने की थी? अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर कनिंघम ने, ठीक है, अलेक्जेंडर कनिंघम ने। तो सबसे पहले भारतीय पुरातत्व विभाग का जन्म, इसलिए सबसे पहले भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ इकसठ में भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना हुई। और इसके जनक किसे कहा जाता है? अलेक्जेंडर कमिंग कनिंघम को पुरातत्व विभाग का जनक कहा जाता है, ठीक है। और भारत में अगर पूछा जाएगा कि भारत में सबसे पुराने पाषाण उपकरण कहाँ मिले हैं, सबसे पुराने पाषाण उपकरण, तो भारत में सबसे पुराने पाषाण उपकरण कहाँ मिले हुए हैं? बोरी, बोरी महाराष्ट्र में, ठीक है। तो सबसे पुराने पाषाण उपकरण कहाँ मिले हुए हैं भारत में? तो वो मिले हुए हैं बोरी महाराष्ट्र में। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। जो प्रागैतिहासिक काल है उसे तीन भागों में बांटा गया प्रागैतिहासिक काल को, ठीक है। तो पहला क्या है? प्रागैतिहासिक काल को तीन भाग, पहला पूरा पाषाण काल, पूरा पाषाण काल। दूसरा आता है मध्य पाषाण काल, मध्य पाषाण काल। और तीसरा आता है नवपाषाण काल, नवपाषाण काल। इसे हम नवपाषाण काल को उत्तर पाषाण काल भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उत्तर पाषाण काल भी कहा जाता है। तो प्रागैतिहासिक काल को फिर तीन भागों में बांटा है।
कौन कौन से? पुरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल। ठीक है, तो पुरा पाषाण, सबसे पहले अब हम बात करेंगे पुरा पाषाण काल की। ठीक हो गया, पहले हम बात करेंगे पुरा पाषाण काल की। तो ये जो समय था पुरा पाषाण काल का समय, वो रहा है 25 लाख ईस्वी लाख ईसा पूर्व से, 25 लाख ईसा पूर्व से लगभग 10 से बारह हजार ईसा पूर्व तक। ठीक है, तो कब से कब तक रहा? 25 लाख ईसा पूर्व से 10 से बारह हजार ईसा पूर्व तक यह पुरा पाषाण काल रहा। अगर देखा जाए तो तीनों ही पुरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल में सबसे ज़्यादा जो मानव ने समय बिताया है वह इसी काल में बताया है। किसमें? पुरा पाषाण काल में। ये पूछा गया क्वेश्चन है इस पेपर में कि सबसे ज़्यादा मानव ने किस काल में समय बिताया है, तो सबसे ज़्यादा मानव रहा है पुरा पाषाण काल में। ठीक है, तो इसकी और क्या क्या विशेषताएं पुरा पाषाण काल में? दूसरा, इसमें क्या है, जो लोग थे इस समय पे पुरा पाषाण काल में जो लोग थे वो क्या थे? आखेटक थे। क्या थे? आखेटक। आखेटक का मतलब शिकारी। ठीक है, तो इस समय पे लोग क्या करते थे? शिकार किया करते थे, जानवरों का शिकार करके अपना भोजन करते थे। ठीक है, और अगला बात करें तो इस समय के लोग क्या थे? खाद्य, खाद्य संग्राहक हुआ करते थे। क्या हुआ करते थे? खाद्य संग्राहक, यानी कि भोजन को क्या करते थे ये लोग? इकट्ठा करते थे। ठीक है, क्या करते थे? भोजन को इकट्ठा किया करते थे। अगला, इनको पशुपालन का ज्ञान नहीं था। ठीक हो गया। और इस इनको क्या था? आग से ये परिचित थे पूरा पाषाण काल। तो आग से कौन परिचित थे? पूरा पाषाण के लोग क्या थे? काल के समय के मानव जो था वो आग से क्या था? परिचित था। ठीक है, और इनके समय के जो औजार होते थे वो स्फटिक और क्वार्ट्जाइट के बने होते थे। स्फटिक या क्वार्ट्जाइट, क्वार्ट्जाइट के बने होते थे। ठीक है, तो इस समय का मनुष्य क्या था? सबसे पहले हमने क्या पढ़ा कि जो पूरा पाषाण काल है वो 25 लाख ईसा पूर्व से 10 से बारह हजार ईसा पूर्व तक है। इस समय के लोग क्या हुआ करते थे? आखेटक हुआ करते थे, यानी कि शिकारी हुआ करते थे। और दूसरा हमने पढ़ा कि ये क्या होते थे? खाद्य संग्राहक होते थे। तीसरा हमने पढ़ा इनको आग का ज्ञान था, यानी कि आग से ये परिचित थे। कौन? पूरा पाषाण काल के मानव। और इनके जो औजार होते थे वो स्फटिक और किससे बने होते थे? इस समय के किससे बने होते थे? स्फटिक और क्वार्ट्जाइट के बने होते थे। ठीक है, अगला है मध्य पाषाण काल। ठीक है, अगला क्या है? मध्य पाषाण काल।
ठीक, तो मध्य पाषाण काल की अगर हम बात करें तो ये कब से कब तक है? बीस हजार ईस्वी से, बीस हजार ईसा पूर्व से चार से पाँच हजार ईसा पूर्व तक, ठीक है। और इस समय का लक्षण, अभी इसके मुख्य वो क्या थे बिंदु? पहला, इस समय पे पशुपालन की शुरुआत यहीं से हुई। कहाँ से? मध्य पाषाण काल से क्या हुई? पशुपालन की शुरुआत हुई। दूसरा, इन्होंने पहला जो पशु पाला गया वो किसको पाला गया? कुत्ता पाला गया। पहला पशु क्या पाला गया? कुत्ता, ठीक है। तो पहला पशु क्या पाला गया? कुत्ता पाला गया था। और इस समय की जो विशेषता है माइक्रोलिथिक, माइक्रोलिथ, ठीक है, यानी कि सूक्ष्म सूक्ष्म पाषाण उपकरण। इस समय के उपकरण कैसे थे? माइक्रोलिथ, माइक्रोलिथ काल भी कहते हैं इसको, ठीक है। तो माइक्रोलिथ यानी कि यहाँ पे छोटे छोटे उपकरण औजार हुआ करते थे, ठीक है, माइक्रोलिथ छोटे छोटे औजार। अगला, इसे क्या कहा जाता है? इस काल को मुख्यतः इसी काल को क्या कहा जाता है? फलक संस्कृति कहते हैं, ठीक है। इसे क्या कहते हैं? फलक संस्कृति। किसे? मध्य पाषाण काल को कहते हैं फलक संस्कृति, ठीक है। क्या कहा जाता है? फलक संस्कृति। किसे? मध्य पाषाण काल को। अगली हम, अगला हम बात करते हैं, तीसरा है नवपाषाण काल। नव पाषाण काल, ठीक है। तो नवपाषाण काल में हम बात करें तो पहला यहाँ पर है कृषि के साक्ष्य। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, यहाँ पे से क्या मिलना शुरू हो गया? कृषि के साक्ष्य। अब जब कृषि की यहाँ से शुरुआत हो गई तो अगर हम देखें तो कृषि की शुरुआत कब हुई थी? सात हजार ईसा पूर्व से, ठीक है। तो नवपाषाण काल में सबसे पहले कृषि की शुरुआत की गई। अब कृषि की शुरुआत हो गई तो यहाँ पर भी स्थायी जीवन यहाँ से मनुष्य का शुरू हो गया। मानव ने स्थायी बस्तियां बनाना, स्थायी एक ही जगह पर। इससे पहले क्या करता था मानव? खाना बदोश की जिंदगी जीता था, कभी इधर कभी उधर। लेकिन अब इसने क्या कर दिया, नवपाषाण काल से कृषि, कृषि की शुरुआत कर दी और स्थायी जीवन को यहाँ से स्थायी जीवन की भी शुरुआत कर दी। तो कृषि की शुरुआत की तो सबसे पहले जो उगाया गया वो उगाया गया था जौ। सबसे पहले कौन सी फसल उगाई गई? जौ, फिर गेहूं, ठीक है। जौ और गेहूं को सबसे पहले उगाया गया। और अगर हम इसी में देखें, क्योंकि अगर हम कहें कि कृषि के साक्ष्य मिले हैं तो कृषि के साक्ष्य में क्या? चावल, ठीक है। तो चावल के साक्ष्य कहाँ पर मिले हैं कि उस समय कृषि की गई थी? तो सबसे तो आ, मतलब कैसे पता चला कि हमें उस समय कृषि की गई थी? तो हमें जो चावल के साक्ष्य मिले हुए हैं वो कहाँ से मिले हुए हैं? कोल्डी हवा, ठीक है। कोल्डी हवाल से क्या मिले हुए हैं? चावल के साक्ष्य मिले हुए हैं। ये कहाँ पर पड़ता है? उत्तर प्रदेश में, इलाहाबाद के पास है कोल्डी हवा, ठीक है। तो कोल्डी हवाल से चावल के साक्ष्य मिले हुए हैं। अगला, अगली बात करें तो खेती के साक्ष्य हमको कहाँ पर मिले हुए हैं? तो खेती के साक्ष्य हमको मिले हैं मेहरगढ़ पर। मेहर सॉरी मेहरगढ़, मेहरगढ़ कहाँ पड़ता है? पाकिस्तान में पड़ता है। तो आ, क्या कहते हैं, खेती के साक्ष्य कहाँ पर मिले हैं? मेहरगढ़ पाकिस्तान में मिले हुए हैं। और कृषि के साक्ष्य मिले हुए हैं चा, सॉरी कृषि में चावल को उगाने के साक्ष्य जो मिले हुए हैं वो कोल्डिहवा उत्तर प्रदेश इलाहाबाद के पास पड़ता है कोल्डिहवा, वहाँ पर चावल के साक्ष्य मिले हैं। अगला है चावल और गेहूं दोनों के साक्ष्य कहाँ पर मिले हैं? चावल और गेहूं, I am so sorry, चावल और खेती के साक्ष्य, सॉरी हाँ, कृषि के साक्ष्य, चावल और कृषि के, तो चावल और कृषि दोनों के साक्ष्य मिले हुए हैं लाहुरा देव, लहुरा देव सॉरी लहुरा देव उत्तर प्रदेश, लहुरा देव उत्तर प्रदेश में, कहाँ पर? लहुरा देव में। ठीक हो गया। तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होना कि कृषि, सबसे पहले कृषि के जो साक्ष्य मिले हैं, खेती की गई थी, खेती के जो साक्ष्य मिले हैं वो मिले हैं मेहरगढ़ पाकिस्तान में है जब मेहरगढ़ जगह वहाँ पर। और अगर पूछा जाए कि चावल के साक्ष्य सबसे पहले कहाँ मिले हैं तो वो कोल्डी हवा इलाहाबाद के पास उत्तर प्रदेश में है, वहाँ पर मिले हुए हैं। और अगर पूछा जाए कि कृषि और चावल दोनों के साक्ष्य कहाँ मिले हैं तो वो मिले हैं लाहुरादेव, लहुरादेव उत्तर प्रदेश के पास। ठीक है। और यहीं से हमने कहा कृषि की शुरुआत यहाँ पर हो गई, स्थायी जीवन की शुरुआत हो गई, और कुंभ यहाँ से, से फिर मनुष्य ने मृदभांड बनाना यानी कि मिट्टी के बर्तन बनाने की भी शुरुआत नवपाषाण काल से हुई है। किसके बर्तन बनाना? मिट्टी के बर्तन, ठीक है, जिसे हम कहते हैं मृदभांड। ठीक, तो मृदभांड बनाने की जो मिट्टी के बर्तन का ज्ञान हुआ वो भी मनुष्य को क्या हुआ है, नवपाषाण काल से शुरू हुआ। अगला पहिए का आविष्कार, ये भी इंपॉर्टेंट है कि पहिए का आविष्कार कब से शुरू हुआ, ये भी नवपाषाण काल से शुरू हुआ है पहिए का आविष्कार। ठीक हो गया। तो हमने क्या पढ़ा, नवपाषाण काल में कृषि की शुरुआत हुई, स्थायी जीवन की शुरुआत हो गई यहाँ से, और क्या कहते हैं मृदभांड बनाने की शुरुआत, मिट्टी के बर्तन का ज्ञान हो गया न मानव को, और पहिए का आविष्कार भी किसमें हुआ है, नवपाषाण काल में हुआ है। यहीं पर होमो सैपियंस के स्वरूप भी नवपाषाण काल में ही मिला है। किसका स्वरूप? होमो सेपियस, सैपियंस, ठीक है, होमो सैपियंस का जो स्वरूप मिला है वह भी नवपाषाण काल से मिला है। ठीक है, अगला हम बात करते हैं जो कश्मीर पर एक, कश्मीर में एक जगह पड़ता है बुर्ज होम। ठीक है, तो बुर्ज होम से क्या मिला हुआ है, बुर्ज होम कहाँ पर पड़ता है, कश्मीर में।
कश्मीर में एक जगह पड़ती है बुर्जहोम, जहाँ पर क्या मिले हुए हैं, गर्त आवास मिले हुए हैं। गर्त आवास की साक्ष्य, गर्त आवास मतलब कि गड्ढे बनाकर लोग वहाँ पर रहा करते थे, ठीक है। लोगों ने अपने लिए क्या बना दिया, रहने के लिए गड्ढे बना लिए, वहाँ पर लोग रहते थे। तो गर्त आवास के जो साक्ष्य मिले हैं, गर्त आवास, ठीक है, तो गर्त आवास के जो साक्ष्य मिले हुए हैं वो कहाँ पर मिले हुए हैं, बुर्जहोम कश्मीर के पास मिले हुए हैं। इसी नव इसी काल में शिकार एवं मछली पालन का भी साक्ष्य मिला हुआ है। मालिक के साथ कुत्ते दफनाने का साक्ष्य भी यहीं पर मिला हुआ है, ठीक है। वह कृषि और पशुपालन का एक साथ करना, ठीक है, कृषि भी और पशुपालन भी एक साथ करने के साक्ष्य भी इसी काल में मिले हुए हैं, ठीक। और यहीं से भीमबेटका पड़ती है जो गुफा, भीमबेटका की गुफा मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी घाटी के पास पड़ती है भीमबेटका की गुफा। वहाँ पर चित्रकारी के चित्रकारी के प्रमाण मिले हैं। किसके? चित्रकारी के प्रमाण। तो जो ये चित्रकारी के यहाँ पर प्रमाण मिले हुए हैं, ये तीनों प्रकार के, मतलब कि तीनों चित्रकारी के प्रमाण मिले हैं, मतलब कि पूरा पाषाण काल के भी मिले हुए हैं और मध्य पाषाण काल के भी और नवपाषाण काल। तो तीनों पाषाण कालों के यहाँ पर चित्रकारी मिली हुई है कि किस काल में कैसे चित्र, मतलब कि जैसे पूरा पाषाण काल के भी चित्र मिले हुए हैं, मध्य पाषाण काल के भी चित्र मिले हुए हैं और नवपाषाण काल के भी चित्र मिले हुए हैं। इसे क्या कर दिया गया है, जो भीमबेटका है इसे क्या कर किया गया है, भीमबेटका को यूनेस्को की धरोहर में रखा गया है, यूनेस्को की विश्व धरोहर में रखा गया है। किसे? भीमबेटका को, ठीक है। और मिर्जापुर उत्तर प्रदेश से नवपाषाण काल, मध्य पाषाण काल के औजार मिले हुए हैं, ठीक है। बाकी हमने ये पढ़ लिया। और मनुष्य ने सर्वप्रथम किस धातु का उपयोग किया पूछा जाए तो मनुष्य ने सर्वप्रथम किसका उपयोग किया था? तांबा धातु का सबसे पहले उपयोग किया तथा उसके द्वारा बनाए जाने वाला प्रथम औजार जो था वो क्या था? कुल्हाड़ी था। तो ये याद करना कि सबसे पहले मनुष्य ने किस धातु का उपयोग किया था, तो तांबे का उपयोग किया, ठीक है। और पहला औजार क्या बनाया था? कुल्हाड़ी मिला बनाई थी। तो पहला औजार क्या बनाया? कुल्हाड़ी। और पहला जो धातु यूज किया था वो किया था तांबा, ठीक है। <clears throat> अब हम बात करते हैं, अभी हमने प्रागैतिहासिक काल की बात करी, अब हम दूसरा हम हम बात करते हैं किसकी, दूसरा <clears throat> हम बात प्रागैतिहासिक काल के बाद क्या आता है, आद्य ऐतिहासिक काल। तो अब हम सॉरी तो अब हम बात करेंगे आद्य ऐतिहासिक काल की। किसकी? आद्य ऐतिहासिक काल। तो आद्य ऐतिहासिक काल में कौन क्या आता है कि इसमें क्या है, पुरातात्विक साक्ष्य भी मिले हैं, ठीक है, और लिखित साक्ष्य भी, लिखित साक्ष्य भी हमें मिले हुए हैं और पुरातात्विक साक्ष्य भी मिले हैं, परंतु जो लिखित साक्ष्य है उन्हें पढ़ा नहीं गया है, उन्हें पढ़ा नहीं गया है, ठीक है। तो इसमें जो आद्य ऐतिहासिक काल है इसमें पुरातात्विक साक्ष्य भी मिले हुए हैं, लिखित साक्ष्य भी मिले हुए हैं, लेकिन इनको पढ़ा नहीं गया है। जैसे हड़प्पा काल के सब से संबंधित जो भी लिखित साक्ष्य मिले हैं उन्हें नहीं पढ़ा गया गया, सिंधु सभ्यता से रिलेटेड जो भी साक्ष्य मिले हैं उन्हें नहीं पढ़ा गया है। तो आद्य ऐतिहासिक काल में कैसे, इसमें क्या किया गया है, पुरातात्विक साक्ष्य भी हैं, लिखित साक्ष्य भी हैं, परंतु इन्हें पढ़ा नहीं जा सका है। तीसरा हम बात करते हैं ऐतिहासिक काल। ऐतिहासिक काल, तो ऐतिहासिक काल में क्या है, इसमें साक्ष्य जो है पुरातात्विक साक्ष्य भी मिले हैं और लिखित साक्ष्य भी मिले हैं, ठीक है, और इन्हें पढ़ा भी जा चुका है। जैसे बौद्ध जैन के समय के जो साक्ष्य मिले हैं उन्हें पढ़ा गया है, अशोक के समय के जो भी अभिलेख हैं उनको पढ़ा जा चुका है, ठीक है। जेम्स प्रिंसेप, प्रिंसेप जो थे उन्होंने क्या किया था, अशोक के जो शिलालेख थे उसमें लिखे हुए साक्ष्यों को उन्होंने पढ़ा है। तो ऐतिहासिक जो साक्ष्य, ऐतिहासिक काल के जो साक्ष्य हैं, उन जो पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं और जो लिखित साक्ष्य मिले हैं उन्हें क्या किया गया है, पढ़ा जा चुका है। तो इससे आगे हम, हम कल को नेक्स्ट वीडियो में अब हम पढ़ेंगे हड़प्पा सभ्यता, यानी कि ऐतिहासिक जो हम आद्य ऐतिहासिक काल के बारे में उससे डिटेल में पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।